आपको जो बार बार कहा जाता है कि बबल फिल को केयरफुली कंप्लीट करें, फिल करें, कोई भी चीज़ मिस मत करें, कोई भी ब्लैंक को, किसी भी बबल को इनकम्प्लीट मत छोड़ें, किसी भी एमसीक्यू को अनसॉल्व मत छोड़ें, उसके पीछे रीज़न पता क्या होती है? रीज़न ये होती है कि आपकी होती है कंप्यूटराइज चेकिंग, ठीक है, कंप्यूटराइज चेकिंग होती है और जब कंप्यूटर के थ्रू कोई एरर आ जाता है ना कि कुछ मिसिंग है या इनकम्प्लीट है या बबल फिल नहीं है, तो वो आपकी नेचुरली अगर आपका आंसर ठीक भी होगा ना, आपके मार्क्स कट जाते हैं। तो ये गलती अगर अभी किसी ने की है तो वो नेक्स्ट टाइम मत करे, ठीक है, ये गलती नेक्स्ट टाइम नहीं होनी चाहिए। जब आप अपने सेकंड थिंग, जब आप अपना पेपर रीचेक करवाने जाएंगे ना, ये आफ्टर प्रिकॉशंस हैं जो सबको पता होना चाहिए। आप लोग ये चीज़ क्लेम नहीं कर सकते कि भाई कंप्यूटर ने गलत चेक किया, क्योंकि वो ऑब्जेक्टिव पेपर मोस्टली डिटैच करके आपको देते हैं, वो आपको उसके पेपर के साथ नहीं कहते। बड़े कुछ रेयर केसेस होते हैं कि वो उनका ऑब्जेक्टिव पेपर साथ ही लगा होता है, मगर वो आपको डिटैच करके आपका सिर्फ और सिर्फ सब्जेक्टिव पेपर देते हैं। सब्जेक्टिव पेपर में आप लोगों ने क्या करना है, आपने ये नहीं करना कि सिर्फ अब क्लेम कर दीजिए एग्जामिनर से ये मेरा आंसर ठीक था, इसमें मुझे मार्क्स चाहिए, मुझे मार्क्स चाहिए, मुझे मार्क्स चाहिए। ये चीज़ करेंगे आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा, उल्टा आपके मार्क्स डिडक्ट भी हो सकते हैं। अगर वहाँ कोई खर दिमाग एग्जामिनर बैठा हुआ ना, तो उसने कहना है भाई तुम्हारा तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, क्रॉस माइनस मार्क्स। तो अपने मार्क्स नहीं डिडक्ट करवाने, पेपर जब रीचेक करवाना चाहते हैं, बस आपने एक चीज़ का ध्यान रखना होता है कि आपके टोटल मार्क्स प्रॉपर चेक हैं, टोटलिंग में कोई गलती तो नहीं है, टोटल मार्क्स आपके कैलकुलेशन में कोई गलती तो नहीं है, ये आपने चेक करना है। सेकेंडली आपने चेक करना है कि आप लोगों ने आ, कोई आप एग्जामिनर ने आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन अनचेक तो नहीं छोड़ा, सिर्फ और सिर्फ उस सूरत आपको मार्क्स मिल सकते हैं। इतना मिसकंसेप्शन है इस चीज़ में कि भाई मैं जाऊंगा तो शायद मेरे मार्क्स बढ़ जाएंगे, मैं बढ़ा के आऊँगा, ऐसा नहीं होता। सिर्फ अनचेक क्वेश्चन पे या टोटलिंग में या कैलकुलेशन में कोई गलती हो, उस सूरत आपको मार्क्स मिलते हैं। मेरे साथ एक हादसा पेश आया था, चले आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। हादसा यही था कि मेरा फिजिक्स का पेपर था और मेरे टाइम पे सिक्सटी मार्क्स का पेपर था, मेरे थाउजेंड फिफ्टी में से मार्क्स आए थे। तो सिक्सटी मार्क्स का मेरा फिजिक्स नाइन्थ क्लास का पेपर था और मैं एक्सपेक्ट कर रही थी मेरे फिफ्टी सिक्स फिफ्टी सेवन मार्क्स आएंगे। फिजिक्स में पता होता है ना फुल मार्क्स भी आ जाते हैं, तो मुझे था मुझे था कि फिफ्टी सिक्स मार्क्स तो मेरे पक्के हैं, फिफ्टी सेवन भी आ सकते हैं या फिफ्टी फाइव भी आ सकते हैं। बट जब मेरा रिजल्ट आया तो मेरे मार्क्स फिफ्टी थे, फिफ्टी। तो मुझे मैंने कहा भाई ये क्या सीन है ना, मुझे मेरे मार्क्स कैसे कटे, मैं एक्सपेक्ट कर रही थी मेरे फिफ्टी सिक्स आएंगे, बल्कि फिफ्टी सिक्स या फिफ्टी सेवन में एक्सपेक्ट कर रही थी। तो हुआ ये कि मैंने बाबा से ज़िद की, मैंने कहा मुझे पेपर रीचेक करना है।
तब ऑनलाइन अप्लाई नहीं कर सकते थे आप आप लोगों को बोर्ड ऑफिस जाके चेक करवाना पड़ता था। तो जब मैं वहाँ गई तो फिर मैंने देखा कि मेरा एक क्वेश्चन अनचेक था और इसमें भी मेरी गलती थी। गलती ये थी कि जब मैंने पेपर फोल्ड किया था ना एग्ज़ाम में लिखते टाइम, तो वो गलती से दो पेपर्स जो है ना ब्लैंक वो साथ आगे चले गए और मैंने दो पेजेस के ब्लैंक के बाद एक क्वेश्चन सॉल्व कर दिया था। न्यूमेरिकल था वो, उसमें मार्क्स नहीं मुझे मिले हुए थे। तो बहरहाल मैंने उनसे क्लेम किया कि ये मेरा एक अनचेक क्वेश्चन रह गया है, इसमें मेरी गलती है, ज़रूर मैं मानती हूँ ये बात, बट मेरा ये अनचेक क्वेश्चन है, इसको प्लीज़ चेक करके मुझे मार्क्स दे दिए जाएँ। उस सूरत उन्होंने मार्क्स दिए थे कि चले आपके दो ब्लैंक पेजेस थे, एग्जामिनर ने पलटाया, उसने उसको लगा पेपर ख़त्म हो गया, उसको नहीं पता चला कि आगे आपने क्वेश्चन का आंसर दिया हुआ है। तो फिर उस सूरत मुझे सिर्फ और सिर्फ चार मार्क्स एक्स्ट्रा मिले थे, ज़्यादा नहीं मिले थे, न्यूमेरिकल के इतने ही मिलते हैं। तो फिर मेरे 54 मार्क्स बने थे, मैं एक्सपेक्ट 57 का कर रही थी। और ये छोटी छोटी बातें थी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती थी। उसके अलावा आप लोग किसी और चीज़ पे क्लेम नहीं कर सकते, अपना पेपर को बहुत ध्यान से केयरफुली सॉल्व करें। आपका पेपर इसी तरह चेक होता है, जो आपका सब्जेक्टिव पेपर होता है वो एग्जामिनर चेक करता है, ऑब्जेक्टिव पेपर कंप्यूटर के थ्रू चेक होता है, उसको प्रॉपर तरीके से आपने सॉल्व करना है। उसके अलावा एक और हदायत है या एक और कहते हैं ना, बताती हूँ कि किस तरह से चेक होता है। बिल्कुल एग्जामिनर के मूड पे पेपर डिपेंड करता है, इसमें कोई शक नहीं। हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, भाई दुआ करें एग्जामिनर अपनी बीवी से लड़के ना आया हो, उसका मूड ख़राब ना हो तो वो हमारे पेपर पे भड़ास निकालेगा। ऐसा होता है, बट कोई भी ना इंसाफ़ी नहीं करता, ना इंसाफ़ी कभी नहीं करता, आपकी अपनी गलतियों की वजह से ही मार्क्स करते हैं, ठीक है। अगर आपने कुछ एक क्वेश्चन की जिसकी डिमांड टू मार्क्स की है, सिर्फ दो, दो मार्क्स का है, और आपने उस पर दस पंद्रह बीस लाइनें लिखी हुई हैं, तो उस सूरत में एग्जामिनर को वाकई तब चढ़ेगी कि मेरे पास 500 के करीब का बंडल है और मैं एक पेपर पे इतना टाइम वेस्ट कर रहा हूँ। उन्होंने टाइम स्लॉटिंग की होती है कि मैंने एक घंटे के अंदर 500 पेपर चेक करना है या एक घंटे के अंदर 200 पेपर तो हद चेक करना है। तो जब वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ें देखता है ना, तो फिर वो आपके मार्क्स काटता है, वो अपनी पर्सनल भड़ास आपके पेपर पे कभी भी नहीं निकालते, ठीक है। तो ये आपने अपने जहनों में रखने हैं। तो ये छोटी मोटी चीज़ें थी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। अगर किसी ने इम्प्रूवमेंट के पेपर देने हैं तो वो सेकेंड एनुअल एग्जाम में ये गलतियाँ ना करें जो हमने फर्स्ट एनुअल में की है। और जो मैं आपको बता रही हूँ, बार बार बताने का मकसद यही है कि आप लोग केयरफुली इन सब चीज़ों से कुछ ना कुछ सीख लें, इसमें आपका ही फ़ायदा, मेरा कोई फ़ायदा नहीं है। तो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल साबित हो। थम्स अप करना मत भूलिएगा और मुझे इजाज़त दें। साथ ही साथ आपको बताते चलूँ, टेंथ क्लास के रिज़ल्ट्स आने वाले हैं इकतीस जुलाई 2023 जो है सुबह 10 बजे आप लोगों का रिज़ल्ट आ जाएगा। अपने लिए भी दुआ करें, मेरे लिए भी दुआ करें, अपने फेलोज़ के लिए भी दुआ करें। सब बच्चे जिन पेपर्स दिए हैं, I hope अल्लाह ताला सब लोगों को कामयाब करे, सबके अच्छे मार्क्स आएँ और सब किसी अच्छे जगह पर एडमिशन ले लें। अल्लाह हाफ़िज़।